जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, नवरात्र के दिनों में घर लाएं इनमें से कोई एक चीज़, इससे आपके घर में माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद सदैव बना रहेगा। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारा YouTube channel world best magic subscribe नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, माता रानी के पावन दिन नवरात्रि आने वाले हैं। हम सब माँ दुर्गा की कृपा पाने के लिए उन्हें अपने घर पर विराजित कर पूजा अर्चना करते हैं। नवरात्र के दौरान माँ दुर्गा के नौ स्वरूपों की पूजा की जाती है। दोस्तों, नवरात्रि के दौरान देवी से संबंधित कुछ चीज़ें घर में लाने से माँ दुर्गा बेहद प्रसन्न होती हैं और आपके घर परिवार पर माँ दुर्गा की कृपा सदैव बनी रहती है। दोस्तों, नवरात्र के दिनों में कमल का पुष्प घर लाएं। कमल का फूल माता लक्ष्मी को अति प्रिय है। अगर नवरात्र के नौ दिनों तक माँ लक्ष्मी को कमल का पुष्प अर्पित करते हैं तो इससे माँ लक्ष्मी की असीम कृपा आप पर बरसेगी। या फिर कमल पर बैठी हुई माँ लक्ष्मी जी की फोटो भी घर ला सकते हैं। नवरात्र के दिनों में माँ लक्ष्मी का फोटो घर लाएं जिसमें वह धन वर्षा कर रही हों। इससे माँ लक्ष्मी का स्थायी वास आपके घर में सदैव बना रहता है और धन संबंधी सारी परेशानियां भी दूर हो जाती हैं। अगर आप चाहते हैं कि साल भर माता की कृपा आप पर बनी रहे तो सोने या चांदी का सिक्का घर लाएं। नवरात्र के दौरान सोना या चांदी का सिक्का घर लाना बेहद शुभ माना जाता है। खास तौर पर सिक्के में यदि गणेश लक्ष्मी की छवि बनी हो तो यह बेहद शुभ माना गया है। इसे नौ दिनों तक अपने पूजा स्थल पर विराजित करें। इसकी पूजा अर्चना करने के बाद इसे लाल कपड़े में लपेटकर धन स्थान व तिजोरी में स्थापित करना चाहिए। इससे आपके घर में दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की होती है। दोस्तों, नवरात्र के दिनों में मोर पंख घर पर स्थापित करना बेहद शुभ माना जाता है, क्योंकि देवी के सरस्वती स्वरूप में देवी का वाहन मोर होता है। इसलिए आप नवरात्र में मोर पंख घर लाएं और उसे नौ दिनों तक पूजा स्थान पर रखें और फिर आप उसे अपने घर पर कहीं भी या फिर बच्चों के रूम में या बेडरूम में कहीं भी स्थापित कर सकते हैं। इससे घर में शुभता बढ़ती है। नवरात्र के दिन बेहद शुभ होते हैं, इसलिए सुहागन महिलाओं को सोलह श्रृंगार की वस्तुएं माता रानी को जरूर चढ़ानी चाहिए। ये बेहद शुभ होता है। इससे देवी बेहद प्रसन्न होती हैं और उनकी कृपा आपके घर पर सदैव बनी रहेगी। दोस्तों, तुलसी का पौधा नवरात्र के दिनों में घर लाएं, यह बेहद शुभ माना जाता है। तुलसी के पास सुबह शाम दीपक जलाएं, फिर देखिएगा माँ लक्ष्मी आपके ऊपर जल्द ही प्रसन्न होंगी। साथ ही नवरात्र में केले का पौधा भी घर लाना शुभ माना गया है।
इसकी जड़ में जल चढ़ाएं और गुरुवार के दिन कच्चा दूध हल्दी चढ़ाकर पूजा करें। इससे माता की कृपा सदैव आप पर बनी रहेगी। दोस्तों, नवरात्र के दिनों में बरगद का पत्ता घर लाकर उस पर स्वास्तिक का चिन्ह बनाकर माता को अर्पित करें। इससे माँ दुर्गा की कृपा आपके घर पर बनी रहेगी और आपकी सारी मनोकामनाएं पूरी होंगी। आपको बता दें कि हर श्रृंगार का पौधा भी नवरात्र के दिनों में घर ला सकते हैं। इससे भी माता की कृपा होती है और घर पर सकारात्मक ऊर्जा का संचार सदैव बना रहता है। तो दोस्तों, यह जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल हो तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।